हेलो फ्रेंड्स, आज मैं ये प्लांट है जो इसका नाम भृंगराज है और ये प्लांट बड़ा ही सुंदर लगता है और इसके जो ये पत्ते होते हैं, ये बड़े ही सुंदर होते हैं और इसकी जो ये जहाँ इसके पत्ते होते हैं, वहाँ जो ये नोड एरिया होता है, यहाँ से अगर ये मिट्टी में लग जाए तो अपने आप ही इसमें रूट्स आने शुरू हो जाते हैं और इसकी बहुत ही जल्दी कटिंग्स लग जाती है। अगर ये नीचे ज़मीन में लगा हो तो बहुत ही जगह ये घेर लेता है, यानी इसकी ग्रोथ बहुत जल्दी होती है। और ये पौधा जो भृंगराज का है, ये आयुर्वेदिक प्लांट है और इस प्लांट से ऑयल बनता है जो अपने बालों में लगाया जाता है और इससे डैंड्रफ गायब हो जाता है इस तेल से और ये बहुत ही उपयोगी इसका तेल बनता है। और ये मैंने पौधा जो है, ये डिब्बे के जो प्लास्टिक के डिब्बे होते हैं, अपने किचन से जो ख़राब हो जाते हैं डिब्बे वगैरह, ये इनको मैं फेंकती नहीं, इसको इस तरह से मैं पेंटिंग करके और गमले बना लेती हूँ। और ये वाला जो ये गमला है, ये मेरा गमला भी फ्री में बन गया और इसमें जो प्लांट है, ये भी मैंने कटिंग से लगाया हुआ है तो ये वाला भी फ्री से ही बन गया मेरा प्लांट। और ये जो है <clears throat> यही मैं जो प्लांट है कितना बड़ा है, देखो ये बहुत ज़्यादा ग्रोथ कर लेता है और बहुत ही जल्दी ये लता की तरह फैलता है। और ये वाला जो इसमें जो ये प्लांट लगाया हुआ है, ये गमला भी मेरा ये प्लास्टिक के जो डिब्बे होते हैं उनसे बनाया हुआ है, बस कलर करके और थोड़ी सी इस पे पेंटिंग कर ली और बहुत ही सुंदर ये पोट्स बन जाते हैं। तो मैंने ये पोट जो हैं घर पे ही तैयार किए हुए हैं। तो इस तरह से मैंने ये गमले भी घर पे तैयार कर लिए और फ्री के गमले और फ्री के इनमें मैंने ये प्लांट्स लगा दिए। तो फ्रेंड्स, इस प्लांट के ये येलो कलर के फूल निकलते हैं और बड़े ही सुंदर लगते हैं इसके फूल। तो आज तो इसके फूल भी दो ही खिले हैं और कई बार तो बहुत ज़्यादा खिलते हैं और बड़े ही सुंदर लगते हैं। इसकी फ्रेंड्स आप अगर कटिंग लगाओ तो बहुत जल्दी लगती है। इसकी बस दो तीन दिन कटिंग को छाया में रख दो और फिर इसे धूप लगा दो। ये मैंने यहाँ से तोड़ के ये लगा ली कटिंग और फिर यहाँ से देखो ये नई ब्रांच निकल गई और कटिंग लगाई थी, वो पौधा मेरा एक नया तैयार हो गया।
तो इस तरह से मैं इसके पौधे तैयार करती हूँ और बहुत जल्दी ये ग्रोथ होती है इसकी। ये खिला हुआ फूल, मुरझाया हुआ फूल है, जो इसमें मैं देखती हूँ कि इसमें बीज होते हैं। तो इसके बीज बन चुके होंगे शायद। तो फ्रेंड्स, इसमें फूल हैं तो इसके अंदर बीज भी हैं। तो ये आप जो पौधा है ये बीजों से भी बना सकते हो, पर मैंने बीज से इसे नहीं उगाया कभी। मैंने, मैं तो इसे कटिंग से तैयार करती हूँ। कटिंग से पौधा जल्दी तैयार हो जाता है और बीज से तो टाइम से ही तैयार होगा। तो इस तरह से आप कटिंग से ही लगाएँ। तो मैंने ये इतने सारे पौधे देखो फ्री में तैयार कर लिए। तो आप भी अपनी ये पौधे और पॉट्स बनाएँ। बेकार की चीज़ें जो घर में होती हैं, अपने अब त्यौहार का टाइम है तो निकालते हैं सारी चीज़ें जो बेकार होती हैं। तो आप इनको पेंट करके और फिर ये इस तरह के कलर वगैरह करके और नए पॉट बना लो और फिर इनमें ये पौधे लगा लो, जो कटिंग वाले होते हैं वो लगा लो, वो जल्दी ग्रो कर जाते हैं और जल्दी ही पौधा तैयार हो जाता है। तो ये सब मैं करती हूँ फ्रेंड्स। और आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और आप भी अपनी बगिया को इस तरह के फूल लगा, ये फूल और पौधे लगाकर तो येलो कलर के फूल बड़े सुंदर लगते हैं। तो आप ही अपनी बगिया को महकाएँ और सुंदर बनाएँ।